13 एप्रिल 2022, आज की साकार मुझी, मीठे बच्चे ग्रहस्त रवहार में रहते कमाल कर दिखानी है, श्रेष्टाचारी देवता बनने और बनाने की सेवा करनी है, प्रश्न, राजाई के वर्से का अधिकार किन बच्चों को प्राक्त होता है, उत्तर है जो बाप के समीप बंद में है, अपनी चाल और चलन, आमदनी का पूरा पूरा समचार बाप को देते हैं, ऐसे मातेले बच्चे ही राजाई के वर्से का अधिकार टाक्त करते हैं, जो बाप के आगे आते ही नहीं, अपना समचार सुनाते ही नहीं, उन्हें राजाई का वर्सा भी मिल नहीं स वे हैं सतेले बच्चे, तो बाब कहते हैं अपना पूरा-पूरा समचार दो, तो बाबा समझे ये क्या सब्सक्र रहे हैं, बाबा बच्चों की हर हालत में उच्पद पाने का पुरिशारत कराते हैं, गीत कौन आया मेरे मन के दुआरे, उम्शान्ती, बच्चे जानते हैं परम पिता परमात्मा से हमारा क्या संबंध है, परम पिता तो कहते ही हैं पतित पावन अक्षर भी डाल दो, दिल में है कि परम पिता परमात्मा जो पतित पावन है, वो हमारा बाब है, बाब कहते हैं मैं बच्चों के सामने ही प्रतक्ष ह पाप बच्चों से ही रूरहान करते हैं शरीर से नहीं मिलते हैं जुलते हैं जो बात समझाई जाती है वह फिर औरों को भी समझानी है अभी तम जगत अमबा और जगत पिता को भी जानते हैं शर्फ को जगत पिता नहीं कहेंगे क्योंकि जगत में प्रजा है इसलिए कहा जाता है प्रजा पिता ब्रुमा और जगत अमबा अमबा सारे जगत की है इस्तिस्द हुआ वह प्रत जाईता है यह भी समझ चाहिए मनुश्य तो सब प्रमात्मा को याद करते हैं परन तो जानते नहीं अभी तुब प्रम पिता प्रमात्मा को जगत अमबा को प्रजा पिता ब्रुमा को जानते हैं उनकी आए संतान बने हो लौकिक माबाब तो सब को है उनको जगत अमबा या जगत पता ने कहेंगे जगत अमबा जगत पता होकर गए है इस समय फिर तुम आकर उनके बने हो फिर से हिस्ट्री जोग्रिफी रिपीट होनी है यह तुम जानते हो अब वापस बाप से वर्षा ले रहे हैं बाप है स्वर्ग स्थापन करने वाला जिसमें लक्षमी नारायन का राजी था तुमको भी बादशाही मिली थी अफिर से तुम ले रहे हो तो तुमको पूछना चाहिए परम पिता परमात्मा को जानते हो यह बात ऐसी है जो समझते हुए भी भूल जाता है अपने आप को भूल मात पिता को भूल वर्षा गवा देते हैं यह ही युद्थल तुम इस समय माया पर जीत पाने के लिए युद्थ के मैदान पर खड़े हो जब तक अंत न आये तो लडाई चलती रहेगी उस लडाई वाले भी जानते हैं अगर हम चाहें तो सेकिन में सब को उडा दे अभी तो एक दो को हतियार देते रहते हैं पूर्जा देते रहते हैं अगर कोई मार दे तो करजा खतम ही हो जाएगा नो बाबा भी अखबार पढ़ते हैं बच्चों को भी अकबार पढ़कर उससे सर्वस करने चाहिए बाबे से पूछना चाहिए बाबा आप तो स्वर्ण के मालिक हो फिर रेडियो क्यों सुनते हो सब बच्चे मालिक तो श्रुबाबा है हमको कैसे पता पढ़े कि वायू मंडल क्या है कहां तक लड़ाई आदी के आसार है इस समय गपोड़े तो बहुत करते है सदाचारी कमीटिया आदी बनाते है न उनको लिखना चाहिए कि दुनिया ही ग्रश्टाचारी है सदाचारी कोई कैसे हो सकता है ग्रश्टाचारी विकार को कहा जाता है यह बाते तुम बच्चे ही जानते है बच्चों में भी नमबरवार है तुम सब से पूछो कि परमपिता परमात्मा से आपका क्या संबंद है जैसे क्रिश्टिन्स जानते हैं क्राइस्ट ने फलाने समय पर जनम किया अच्छा उनके आगे कौन था लक्ष्मी नारायन को राजे के लिए हुए इत्ता समय हुआ है इस समय आदि सनातन देवी देटा धरम की धर्मभरष्ट कर्मभरष्ट हो गए हैं शास्त्रों में ही लाखो वर्ष पह दिया है अब तुम सुजाग हो गए तो फिर औरों को भी सुजाग करना है तुम जानते हो शिबाबा हमारा बाप है प्रजा पिता ब्रम्हा और जगतनवा भी हमारे मम्मा बाबा है फिर पूछा जाता है लक्षमी नाराएं को तत्यू का वर्षा कहां से मिला पाँच हजार वर्ष हुआ मिला था अब नहीं है अब फिर मिल रहा है अब हिस्ट्री रिपीट हो रही है सभी को बाप पाप संदेश कैसे दें क्या घरगर में डिंडोरा बीटें बाव केते हैं अच्छा वोड तुम भी लगा सकते हैं क्यूकि तुम हो मास्टर अविनाशी स्तरजन परम पिता परमात्मा है निराकार अब यह तो कोई नहीं जानते कि शिबाबा ने किसके शरीर में जन्म लिया ऐसे भी नहीं कह सकते हैं कि खृष्ण के शरीर में प्रवेशकर जन्म लिया यह तो तुम नंबरवार जानते हैं कि वो हमारा परम पुता भी है तो हमारा ठीचर भी है हमको बहुत अच्छी शिक्षा दे रहे हैं बाबा फिर से कल्प के बाद आकर मिले हैं समझते हो पक्का पक्का नश्य भी है फिर भर जाते ही वह नशा उड़ जाता है ग्रहस्त में रहते धंदे धूरी में रहते कहां तक नशा रहता है या तो जरूर बाब को लिखना चाहिए परन्तो बच्चे बाब को पूरा समाचारी नहीं देते तो बच्चे बाब को पूरा जानते हो तो बाब को भी तुम्हारा पूरा मालुम होना चाहिए न जबकि वो तुम्हारा दादा है तो तुमको उनकी चलन और आमदनी का पूरा-पूरा समचार देना चलिए तब तो मत देंगे, तुम कहेंगे शुबाबा तो अंतर्यामी है परन्तु ये ब्रह्मा कैसे जाने, कोई तो बाबा के आगे आते ही नहीं है इसलिए समझा जाता है यह सौतेले बच्चे हैं, तो राजाय का वर्सा भी नहीं पा सकेंगे अगर श्रीमत पर चलना है, तो पूरा समचार देना है बच्चे भी बाब का सब कुछ जान लेते हैं, बाब को भी समचार देना चाहिए यह है हमारा रुहानी, गृहस्त, व्रभार का संबंध यह है रुहानी इश्वरिय परिवार, सुप्रीम रूह से सभी आत्माओं का संबंध है ना सबसे यह प्रश्न पूछो, कि तुम इन लक्ष्मि नारायन को जानते हो, परमपिता प्रमात्मा को जानते हो, तुम सक्योगी श्रेष्टाचारी देवी देवताओं को जानते हो ये लिख सकते हो कि इन सब बातों को जानने से तुम श्रिष्टाचारी बन सकते हो नहीं तो कदाचित नहीं बन सकते ऐसी ऐसी सर्वित करने से तुम उच्पद पा सकते हो बुरश्टाचारी को श्रिष्टाचारी बनाना तुम्हारा धंदा है तो क्यों नहीं बोर्ड लगा देते हूँ? इस्त्री पुरुष दोनों इस सर्विस पर हैं, ताबा डाइरेक्शन देते हैं, पुरुन्तों फिर भी बच्चे भूल जाते हैं, अपने ही धंदे में लग जाते हैं. सर्विस जो करनी हैं, वो करते ही नहीं हैं, ना पूरा समचार देते हैं, ना बोर्ड लगाते हैं, बोर्ड में लगाया सर्विस नहीं की, तो समझेंगे, दिल अभिमान बहुत है. मुर्ली तो सब सुनते हैं बाबा क्या कहते हैं अनेक मत मिलती है प्रदर्शनी के लिए बाबा कहते हैं बच्चे गर्मी है तो पहाडी पर जाकर प्रबंध करो अब देखें कहां से समझार आता है कि बाबा हम यह प्रबंध कर सकते हैं जानकारी है तो जाकर हॉल वा धर्मशाला लेकर प्रबंद रचना है तो बहुतों को संदेश मिले यहां भी बोड लगा हुआ हो तो ग्यान, सागर, परमपिता, परमात्मा, पतितपावन से तुम्हारा क्या संबंध है? फिर जगत अंबा और जगत-पिता से भी तुम्हारा क्या संबंध है? वो क्या देंगे? सब बाते समझने वाले हैं जरूर जगत के मालिक बनाएंगे ना? बरोबर तुम अब बन रहे हो कल्प पहले भी बने थे यह बोड पर लिख दो तो फिर और सब प्रश्न ही खतम हो जाएंगे लक्ष्मी नारायन को यह विश्व के मालिक बने का वर्सा कैसे मिला? पूछने वाला तो जरूर जानता होंगा अगर इतनी सर्विस नहीं करेंगे तो गद्दी पर कैसे बैठेंगे? यह राज योग है नर से नारायन बनने का प्रजा बनने का नहीं क्या तुम यहाँ प्रजा बनने आएगे? बाबा के पास समाचार आए तो बाबा समझे यह सर्विस कर रहे है न घर का न सर्विस का समाचार देंगे तो कैसे समझेंगे के विजे माला में आएंगे? बाबा केते निश्चय बुधि वजियन्ति शंचय बुधि विनश्यन्ति तुम जानते हो अभी हमारी राजधानी स्थापद हो रही है उस राजधानी में उच पतपाने का तुम बच्चों को पुरिशार्थ करना है परणतू कोई की तकदीर में नहीं है तो टीचर क्या कर सकता है? तुमने ही ऐसे खोटे कर्म किये हैं, जो तुम्हें भोगना पड़ता है. मम्मा ने देखो, अच्छे कर्म किये हैं. तो कितना अच्छा अटेंशन से मम्मा ने उच्पत प्राप्त किया? तुम बच्चों को हर हालत में खूब पुर्शार्थ करना चाहिए. बाबा ने राय दी है, बोड बनाएं लगाना चाहिए, और छोटे-छोटे पर्चे बनाकर बाटने चाहिए, कि लक्षमी नारायन को जानने से तुम यह स्रिष्ट अचारी देरता बन जाएंगे. द्रहस्त व्यभार में रहते कमाल करके दिखाने हैं, कब छोड़ने का ख्याल ने करना है? तुम जानते हो, बाबा हमको ब्रह्मा द्वारा सिखला रहे हैं, शिव बाबा ही भारत में आया है, तो क्या निराकार आया? कैसे आया, क्या किया, कोई को पता ही नहीं. शिव रात की मनाते हैं, जरा भी पता नहीं. करमात्मा आते ही हैं पावन बनाने. बाबा कहते हैं, कोई भी बात में मूझते हो, तो पुछो, कि बाबा हमको यह बात समझ में नहीं आती है, 84 जन्मों का राज भी समझाया है वर्णों में भी आना है तुम यह धारन करते हो बरोबर हमने ऐसे 84 जन्म लिये हैं अब फिर हम सूर्यवन्शी बनते हैं जितना जो पुर्शार्थ करेगा उतना उच्पत पाएगा कितनी सहज बात है फिर भी बुद्धी में बैट साई नहीं तो आकर पूछो बाबा हम इस समझानी में मूझते हैं पहले पहले तो अलफ का परिचे देना है यह बोड पर सब लगा दे इस मौलेश से तुम सदा सुखी स्टेश्टाचारी बन जाते हो यह अच्छा है ना टेंटेशन होगा क्यों ना ऐसी बात जाकर समझे बाबा सर्विस से समझ जाएंगे कि कौन कौन सच्चा बच्चा है जो अटेंशन देते हैं वही माला का दाना बनेंगे करके दिखाना है तुम तो प्राक्टिकल सम्मुख वैट सुन रहे हो बाखी बच्चे मुर्ली द्वारा सुनेंगे ये सब समझने की बाते हैं फर्मात्मा बाप भी है फिर पतित से पावन बना कर ले जाते हैं तो गोया गुरू भी हो गए शुष्टी पे आदी मद्य अंत की नौलेज देते तो शिक्षक भी बन गए तो ये तीनों हो गया ना परंतु बहुत बच्चे भूल जाते हैं बुद्धी सेवा नशा निकल जाता है नहीं तो थाई खुशी रहनी चाहिए अच्छा मीठे मीठे सिकिला दे बच्चो प्रती मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुच मॉर्निंग रुहानी बाप की रुहानी बच्चो को नमस्ते धारना के लिए मुख्य साड पहला पॉइंट है वजे माला का दाना बनने के लिए अपने उपर पूरा पूरा अटेंशन देना है श्रेष्टाचारी बनने और बनाने की सेवा करने है दुष्रा, कोई भी ऐसा खोटा करम नहीं करना है जिसकी भोगना भोगनी पड़े बाप की राय पर कदम कदम चलना है बर्दान, अपनी आकर्षन मई स्थित्वारा सर्व को आकर्षित करने वाले रुहानी सेवाधारी भवर रुहानी सेवाधारी कभी यह नहीं सोच सकते कि सेवा में व्रधी नहीं होती या सुनने वाले नहीं मिलते सुनने वाले बहुत हैं तर्फ आप अपनी स्थिती रुहानी आकर्षन में बनाओ पड़ चुम्बक अपनी तरब खीच सकता है, तो क्या आपकी रुहानी शक्ति आत्माओं को नहीं खीच सकती? तो रुहानी आकर्षिन करने वाले चुम्बक बनो, जिस्ते आत्माय स्वतह आकर्षित होकर आपके सामने आ जाने यही आप वहानी सेवाधारी बच्चों की सेवा है स्लोगन समाधान स्वरूप बनना है तो तक्पुस मेह और सम्मान देती चलो मातेश्वरी जी के अनमोन महावाक्य परमात्मा एक है बाकी सर्व मनुश्य आत्माए है ममा कहते अब यह तो सारी दुनिया जानती है कि परमात्मा एक है वो सर्वशक्तिवान है जानी जाननहार है ऐसे तो सारी दुनिया खुद भी कहती है हम परमात्मा की संतान है परमात्मा एक है बल कोई धरमबाला हो वो वे परमात्मा को ही मानते हैं वो भी अपने को पर्मात्मा द्वारा भीजा हुआ संदेश वाहक समझते हैं ऐसी ही संदेश लेकर अपने अपने धर्म की स्थापना करते हैं जैसे गुरुनानक ने भी पर्मात्मा की इतनी बड़ाई की एकुमकार सतनाम एकुमकाल का अर्थ है पर्मात्मा एक है सत नाम अर्था उसका नाम सत्य है तो गोया पर्मात्मा नाम रुख वाला भी है अविनाशी है अकाल मूर्थ भी है तो फिर्थ करता पुरुष भी है माना वो खुद अकरता होते हुए भी कैसे ब्रम्हातन द्वारा करता पुरुष बनता है अब यह सारी महिमा एक परमात्मा की है अब मनुष्य इतना समझते हुए भी फिर भी कहते हैं इश्वर अहम आत्मा सो परमात्मा है अगर सभी परमात्मा ठहरे तो फिर एकुमकार यह महिमा किस परमात्मा की करते हैं इससे सिध है कि परमात्मा एक है अच्छा, ओम शांती